Hello, good morning all of you. मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs multiple choice question. Morning सवा पाँच बजे। साथियों, आज 21 मई 2020 वार गुरुवार के current affair की हम बात करते हैं। साथियों, रोजाना की तरह आज का current affair शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चन ऑफ the day की। साथियों, video पूरा देखें, आपको हर क्वेश्चन में एक नया पॉइंट मिलेगा जो कि आपके Competition Exams से रिलेटेड होगा। इंटरेस्टिंग video है, थोड़ी मेरी आवाज़ ऐसी है, मैं खड़ूस टाइप का हूँ तो आवाज़ ऐसी है, बाकी आपका video बहुत इंटरेस्टिंग है, कंटेंट बहुत अच्छा है। आप कंटेंट देखिए, कमेंट जरूर कीजिए और video पूरा देखिए। साथियों, कल हमने जो क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था कि निम्नलिखित में से केंद्र सरकार ने किस योजना के तहत समुद्री और अंतर्देशीय मत्स्य पालन के विकास के लिए 20,000 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। ऑप्शन ए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना और ऑप्शन डी प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। तो साथियों, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना PMMSY के तहत समुद्री और अंतर्देशीय मत्स्य पालन के विकास के लिए 20,000 करोड़ रुपए आवंटित किए। और ये किसके लिए आवंटित किए? मछुआरों के लिए आवंटित किए। तो राइट आंसर क्या था? ऑप्शन सी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। साथियों, ये जो 20,000 करोड़ रुपए हैं, इनमें से 11,000 करोड़ रुपए समुद्री अंतर्देशीय मत्स्य पालन और जलीय कृषि में गतिविधियों के लिए आवंटित किए जाएँगे, और जबकि बचे हुए 9,000 करोड़ रुपए मछली पकड़ने के बंदरगाह, कोल्ड चेन, बाजार आदि के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए खर्च किए जाएँगे। साथियों, इस विकास से 5 वर्ष में 70 लाख टन अतिरिक्त मछली का उत्पादन होगा और निर्यात को दोगुना कर दिया जाएगा, जो कि कितना हो जाएगा? 1 लाख करोड़ रुपए। और ये 55 लाख से अधिक व्यक्तियों को रोजगार भी देता है और निर्यात को 1 लाख करोड़ रुपए तक बढ़ाता है। साथियों, मत्स्य यानी कि मछली का सेवन बहुत ज़्यादा किया जाता है। साथियों, हर छोटा बदलाव बड़ी कामयाबी का हिस्सा होता है, यानी कि छोटा सा भी बदलाव होगा लाइफ में तो एक बड़ी कामयाबी लिखेगा एक दिन।
तो इसी कामयाबी को लिखने के लिए, इसी इंस्पायरेशन के साथ हम पढ़ते हैं आज का Current Affairs GK क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। साथियों, क्वेश्चन संख्या फर्स्ट क्या है हमारा कि विश्व स्तर पर हर साल विश्व मधुमक्खी दिवस यानी कि वर्ल्ड बी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 मई को, ऑप्शन बी 20 मई को, ऑप्शन सी 1 जून को और ऑप्शन डी 10 जून को। तो साथियों मेरे, विश्व मधुमक्खी दिवस यानी कि वर्ल्ड बी डे हर वर्ष मनाया जाता है 20 मई को। ऑप्शन बी राइट आंसर 20 मई। इस समय क्या चल रहा है? कोविड उन्नीस यानी कि कोरोना वायरस महामारी। तो कोरोना वायरस महामारी के कारण इस वर्ष जो थीम है मधुमक्खी दिवस का थीम क्या है? बी इंगेज्ड, और इस थीम पर एक वर्चुअल कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। तो मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है? 20 मई को। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। साथियों, इस दिन के बारे में कुछ बात की जाए तो मधुमक्खी दिवस को जो मनाने का उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य है पारिस्थितिकी तंत्र के लिए मधुमक्खियों और अन्य परागणकों के महत्व, योगदान और उनके संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाना। क्यों मनाया गया? क्योंकि 20 मई को आधुनिक मधुमक्खी पालन की तकनीक का जनक कहे जाने वाले एंटोन जानसा का जन्म हुआ था। और कब हुआ था? वर्ष 1734 में स्लोवेनिया में। और दुनिया के खाद्य उत्पादन का लगभग 33% मधुमक्खियों पर निर्भर करता है। इस प्रकार वे जैव विविधता के संरक्षण, प्रकृति में पारिस्थितिक संतुलन और प्रदूषण को कम करने में भी सहायक है। और इस बार की जो थीम थी, थीम क्या है? बी इंगेज्ड। और बी इंगेज्ड थीम विशेष रूप से मधुमक्खी पालनकर्ताओं द्वारा अपनाए गए आजीविका का समर्थन करने और अच्छी गुणवत्ता वाले उत्पादों को वितरित करने के लिए मधुमक्खी पालनकर्ताओं द्वारा अपनाई गई मधुमक्खी उत्पादन और अच्छी प्रथा पर ध्यान केंद्रित करती है। बात करते हैं मधुमक्खी दिवस के इतिहास की। तो साथियों, विश्व मधुमक्खी दिवस के इतिहास की बात की जाए तो संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों ने दिसंबर 2017 में स्लोवेनिया के 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस के रूप में मनाए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। किसने दी? संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों ने। और इस प्रस्ताव ने विशेष संरक्षण उपायों को अपनाने और मधुमक्खियों के संरक्षण और मानवता के लिए उनके महत्व पर प्रकाश डाला। पहली बार जो विश्व मधुमक्खी दिवस है वो कब मनाया गया था? 20 मई 2018 को। साथियों, जो मधुमक्खी दिवस है ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू मनाया जाता है। तो बात करते हैं food and agriculture organisation of the United Nations की।
जिसकी की स्थापना कब हुई थी? 16 अक्टूबर सोलह सॉरी 1945 को, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय। इसके महानिदेशक कौन है? क्वे डोंगियो। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? रोम, इटली के रोम में। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा केंद्र शासित प्रदेश कोरोना वायरस मुक्त हो गया है? Option A Ladakh, option B Jammu और कश्मीर, ऑप्शन सी दिल्ली और ऑप्शन डी चंडीगढ़। साथियों अभी हाल ही में दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए हैं, एक है जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा है आपका लद्दाख। पहले केंद्र शासित प्रदेश कितने थे? सात, बढ़कर अब कितने हो गए? नौ। तो साथियों अभी हाल ही में एक ताजा रिपोर्ट के अनुसार तीन मई 2020 के बाद कोई भी कोरोना का नया मरीज नहीं आने के कारण लद्दाख, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख कोरोना से मुक्त हो गया है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है लद्दाख। इसके साथ ही लेह जिले में जिन संक्रमित रोगियों का इलाज चल रहा था वो इस महामारी से ठीक हो गए। लद्दाख की बात की जाए तो लद्दाख में टोटल तैंतालीस मामले आए थे कोरोना के, और ये सभी जो पॉजिटिव मामले थे ये इस समय ठीक हो चुके हैं। और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है तो केंद्र शासित प्रदेश में कौन होता है? लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? राधा कृष्ण माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, निम्नलिखित में से किस देश ने डब्ल्यू एच ओ स्वास्थ्य सभा को कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए दो वर्षों में दो बिलियन अमेरिकी डॉलर देने का ऐलान किया है? ऑप्शन ए भारत ने, ऑप्शन बी चीन ने, ऑप्शन सी अमेरिका ने, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया ने। तो साथियों अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ स्वास्थ्य सभा आयोजित की गई थी सेवेंटी थ्री, जो कि हमने कल के हमारे वीडियो में बताया था। इस स्वास्थ्य सभा में कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए दो वर्षों में दो बिलियन अमेरिकी डॉलर देने का ऐलान किसने किया है? चीन ने। ऑप्शन बी राइट आंसर चीन। चीन की राजधानी है बीजिंग। और साथियों ये दो वर्षों में जो राशि दी जाएगी ये क्यों दी जाएगी? कोरोना के लिए। इसके बारे में थोड़ी सी बात की जाए तो थोड़ी सी बात यह है कि यह दो वर्षों में दी जाने वाली दो बिलियन की राशि विशेष रूप से विकासशील देशों में कोविड उन्नीस प्रतिक्रिया प्रयासों का समर्थन करने के लिए दी जाएगी। और साथियों ये घोषणा इस समय की गई है जब चीन लगातार लॉकडाउन पर बढ़ते वैश्विक दबाव का सामना कर रहा है, क्योंकि अमेरिका ने तो सोलह सूत्रीय ज्ञापन सौंप ही दिया है, बाकी अमेरिका का समर्थन भारत भी कर रहा है कि कोरोना वायरस महामारी को चीन ने फैलाया था, चीन ने खराब मंशा के कारण इसको फैलाया था, क्योंकि मौत और बढ़ते कोरोना वायरस के मामलों में भारी वृद्धि ने दुनिया भर की गतिविधियों पर लगाम लगा दी है।
साथियों, W H O World Health Organization यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 30 जनवरी को दुनिया भर में कोरोना वायरस के कारण स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की थी और 11 मार्च को कोरोना वायरस के प्रकोप को महामारी घोषित कर दिया था, जब इस वायरस ने विश्व स्तर पर हजारों लोगों की जान ले ली थी। अभी ताज़ा अपडेट बताया जाए तो साथियों, कल तक का अपडेट मेरे पास जो है उसके अनुसार भारत में 1,06,750 मरीज कोरोना वायरस के हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 4, किस देश के प्रधानमंत्री थॉमस थाबाने ने औपचारिक रूप से अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? Option A Lesotho, option B Albania, option C Brunei और ऑप्शन डी पैराग्वे। साथियों, प्रधानमंत्री थॉमस थाबाने ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। थॉमस थाबाने की बात की जाए तो थॉमस थाबाने लेसोथो देश के प्रधानमंत्री थे, तो option A right answer Lesotho. और थाबाने और उनकी पत्नी पर लगभग 3 साल पहले अपनी पूर्व पत्नी की हत्या की साजिश का संदेह होने के कारण देश में राजनीतिक संकट पैदा हुआ और इसलिए उन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया है। बात कर ले लेसोथो देश की, तो लेसोथो जो देश है वो साउथ अफ्रीका के आसपास है और इस देश की बात की जाए तो लेसोथो दक्षिण अफ्रीकी पर्वतीय राज्य है जिसकी राजधानी है मासेरू और यहाँ की मुद्रा है लेसोथो लोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 5, प्रसिद्ध लेखक रस्किन बॉन्ड के कौन से जन्मदिन के अवसर पर उनकी नई किताब hop on my adventures on boats train and planes के ई बुक संस्करण का विमोचन किया गया है? ऑप्शन ए अस्सीवें, ऑप्शन बी तिरासीवें, ऑप्शन सी छियासीवें और ऑप्शन डी निवासीवें। तो साथियों, अभी प्रसिद्ध लेखक रस्किन बॉन्ड का छियासीवां जन्मदिन मनाया गया और इस अवसर पर उनकी एक किताब hop on my adventure on boats train and planes के ई बुक का संस्करण किया गया, का विमोचन हुआ। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है, छियासीवां जन्मदिन मनाया गया इनका। ये कौन है? Ruskin Bond. साथियों, इस किताब की बात की जाए तो यह किताब जो है, इस पुस्तक में प्रसिद्ध लेखक रस्किन बॉन्ड के बचपन में नावों, रेलगाड़ी और विमानों के कुछ यादगार यात्रा रोमांचों का वर्णन किया गया है। रस्किन बॉन्ड की बुक का कवर कुछ इस तरह से, my adventure on boats train and planes. और यह पुस्तक अपने पाठकों को कई प्रफुल्लित करने वाली यात्रा और यात्रा रोमांच के बारे में बताती है। साथ ही साथ इस रस्किन बॉन्ड की नई किताब के चित्रण सम्राट हल्दर ने किए।
नेक्स्ट आइए साथियों क्वेश्चन संख्या छह, निम्नलिखित में से किसे साल 2019 के अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Option A admiral Karambir Singh, option B admiral Vinay Badhwar, option C admiral Sunil Chauhan और option D admiral B S Dhanoa. तो साथियों अभी हाल ही में साल 2019 के अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है एडमिरल विनय बधवार को। Option B right answer, admiral Vinay Badhwar. ये जो भारतीय नौसेना जल सर्वेक्षण के मुख्य जल सर्वेक्षक हैं, जिन्हें अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एडमिरल विनय बधवार को यह पुरस्कार भारतीय जल संरक्षण और विशाल हिंद महासागर क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया है। साथियों क्वेश्चन बहुत सारे बने इसमें। क्वेश्चन आया अलेक्जेंडर डैम डेलरिम्पल अवार्ड क्या है, दूसरा क्वेश्चन आया एडमिरल विनय बधवार के बारे में, और तीसरा यहाँ पे एक क्वेश्चन बन जाएगा I H O. साथियों सबसे पहले हम बात करते हैं अलेक्जेंडर डेलरिम्पल अवार्ड की। तो यह जो पुरस्कार है ये यूके के रक्षा मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत किया जाता है और इस पुरस्कार के विजेता का जो चयन है यूके हाइड्रोग्राफिक ऑफिस की मुख्य समिति द्वारा दुनिया भर में हाइड्रोग्राफी, कार्टोग्राफी और नेविगेशन के मानकों को बढ़ाने के प्रयासों के लिए किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं विनय बधवार, वाइस एडमिरल विनय बधवार 1982 में भारतीय नौसेना में शामिल हुए थे और उन्होंने भारतीय नौसेना जल सर्वेक्षण कार्यालय यानी कि एनएचओ के क्षेत्रीय क्षमता निर्माण कार्यक्रमों का नेतृत्व किया था। साल 2019 में एडमिरल विनय बधवार को उन्हें पीक टाइम के दौरान असाधारण आदेश की विशिष्ट सेवा के लिए अति विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया था। और वह जब नौसेना में शामिल हुए थे, नौसेना में शामिल होने के बाद से अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफिक संगठन यानी कि आई एच ओ में क्षमता निर्माण उप समिति के सदस्य रहे। बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफिक संगठन की, तो साथियों अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफिक संगठन यानी कि आई एच ओ, जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1921 में और इसका मुख्यालय कहाँ है? मोनाको में। वर्तमान में इसके निदेशक कौन है? अब्री काम्फर, जो कि दक्षिण अफ्रीका से है, और तुर्की से है मुस्तफा इप्टेस। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, निम्नलिखित में से रेलवे के किस जोन ने कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने में अस्पताल प्रबंधन की सहायता करने के लिए एक रोबोट रेल बोट आर बोट विकसित किया है? ऑप्शन ए उत्तर पश्चिम रेलवे, ऑप्शन बी उत्तर मध्य railway, option C central railway और ऑप्शन डी दक्षिण मध्य रेलवे।
तो साथियों, एक रेल बोट नाम का एक एप्लीकेशन विकसित किया है। किसके लिए? मरीजों को कोरोना वायरस से जो संक्रमित मरीज है उनको बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने में अस्पताल प्रबंधन की सहायता के लिए। ये किसने किया है? आरबोट, दक्षिण मध्य रेलवे ने। ऑप्शन डी राइट आंसर, दक्षिण मध्य रेलवे। साथियों, R bot rail bot hospital assistant कुछ इस तरह का एक उपकरण है। उपकरण किस तरह का है? इस तरह का। इसकी बात की जाए तो ये डिवाइस डॉक्टरों, नर्सों और अन्य सहायक चिकित्सा कर्मियों को संक्रमण के खतरे से दूर रखने में सक्षम बनाएगा। आरबोट जो है, आरबोट का इस्तेमाल साथियों, जो आरबोट है इसका इस्तेमाल दवाओं, चिकित्सा सामान की आपूर्ति करने और मरीजों को भोजन परोसने के लिए किया जा रहा है, जिसमें शारीरिक संपर्क यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग बनी रहेगी, शारीरिक संपर्क की कोई आवश्यकता नहीं होगी। और आरबोट को सिंगल मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से संचालित किया जाता है, जिसे वाईफाई सुविधा द्वारा समर्थित इनोवेशन के एक भाग के रूप में विकसित किया गया है। आरबोट में मरीजों का तापमान पता लगाने और इसे मोबाइल फोन पर डिस्प्ले करने के लिए सेंसर आधारित सुविधा से लैस है। सामान्य बातचीत, चेतावनी, तापमान की वो ये सारी चीज़ें इसमें इंफ्रारेड तकनीक का भी इस्तेमाल किया गया है। साथियों, दक्षिणी मध्य रेलवे जो है उसका मुख्यालय सिकंदराबाद में है और आरबोट रेल बोट हॉस्पिटल असिस्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, निम्नलिखित में से किसके द्वारा नेशनल टेस्ट अभ्यास नामक एक नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? ऑप्शन ए नीति आयोग, ऑप्शन बी केंद्र सरकार, ऑप्शन सी मानव संसाधन विकास मंत्रालय और ऑप्शन डी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय। साथियों, अभी लॉकडाउन चल रहा है, यानी कि लॉकडाउन का चौथा चरण चल रहा है जो कि इकतीस मई तक है। इसी उद्देश्य के साथ नेशनल टेस्ट अभ्यास नामक एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है और ये लॉन्च किसने किया? मानव विकास संसाधन विकास मंत्रालय ने। ऑप्शन सी राइट आंसर है इसका, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने, जिसके मंत्री कौन है, यानी कि केंद्रीय मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। इसकी एप्लीकेशन नेशनल टेस्ट अभ्यास नामक जो एप्लीकेशन, इसकी बात की जाए तो इस ऐप का जो उद्देश्य है, मुख्य उद्देश्य क्या है? लॉकडाउन के कारण बंद पड़े शिक्षण संस्थानों के दौरान छात्रों की मदद करना, क्योंकि इस समय स्कूल कॉलेज सारे कुछ बंद है, तो इस समय छात्रों की मदद करना। और इस ऐप को किसने विकसित किया है? राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी ने विकसित किया है। और यह जो एप्लीकेशन है ये है आईआईटी, जेईई मेंस, नीट आदि जैसी परीक्षाओं के उम्मीदवारों को मॉक टेस्ट करने में मदद करेगी। जो ये एप्लीकेशन है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई द्वारा संचालित है और इसमें छात्रों को टेस्ट पूरा करने के बाद तुरंत ही रिजल्ट मिल जाएगा। यानी कि छात्रों ने मॉक टेस्ट दिया, उसके तुरंत बाद उनको जैसे वो सबमिट करेंगे, सबमिट करने के जस्ट बाद रिजल्ट आ जाएगा कि आपने कितना मार्क्स प्राप्त किया, कितना पॉजिटिव किया, कितना नेगेटिव किया, कितने क्वेश्चन सही किए, कितने क्वेश्चन गलत किए, ये सारी इस पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 9, एशिया के दूसरे सबसे बड़े रईस जैक मा ने किस देश के सॉफ्ट बैंक के बोर्ड से इस्तीफा दे दिया है? ऑप्शन ए चीन, option B Japan, option C Austria और ऑप्शन डी अमेरिका। साथियों जैक मा जो कि एशिया महाद्वीप के दूसरे सबसे बड़े रईस हैं, ये शख्स है चीन के, इन्होंने सॉफ्ट बैंक के बोर्ड से इस्तीफा दे दिया है। कौन से सॉफ्ट बैंक है? जापान। तो ऑप्शन बी राइट आंसर इसका जापान। तो किस देश का सॉफ्ट बैंक था? जापान का, और वहां से इसने इस्तीफा दे दिया है। साथियों जैक मा की बात की जाए तो जैक मा पहले अली बाबा, नाम तो सुना ही होगा, अली बाबा चालीस चोर। नहीं साथियों ये अली बाबा है। अली बाबा आपकी फ्लिपकार्ट सुना है, अमेजन, उसी की तरह की एक साइट है जिस पर आप क्या करते हैं, परचेजिंग। तो अली बाबा के जो संस्थापक है यानी कि जैक मा अली बाबा के सह संस्थापक भी हैं। और जैक मा सॉफ्ट बैंक में पिछले लगभग तेरह वर्षों से कार्यरत है। सॉफ्ट बैंक में कब से? तेरह साल से। जैक मा सितंबर 2019 में अलीबाबा के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में सेवानिवृत्त हुए थे। और बात करते हैं सॉफ्ट बैंक की, तो साथियों सॉफ्ट बैंक जिसके सीईओ कौन है? मासायोशी सोन, और इसका मुख्यालय है जापान के टोक्यो के मिनातो सिटी में। सॉफ्ट बैंक की स्थापना कब हुई थी? तीन सितंबर 1981 को। और नेक्स्ट और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हो रहे किस चक्रवात को देखते हुए तैयारियों का जायजा लेने के लिए बैठक की है? Option A Amphan, option B Jamphan, option C Kamphan और ऑप्शन डी दमफान। तो साथियों अभी एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना मिल रही है कि चक्रवात आ रहा है और चक्रवात का नाम है अम्फान। और अम्फान चक्रवात को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तैयारियों का जायजा लिया है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है, कौन सा चक्रवात है? अम्फान। और प्रधानमंत्री जी ने स्थिति की समीक्षा और राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल द्वारा उठाए गए कदमों की जानकारी ली है। तो साथियों ये था आज का हमारा current affairs GK. Video आप देखते रहिए, video पूरा देखिए। और मेरे साथियों आपसे विनती ये है कि सब कमेंट भी कर दीजिए, साथियों, अब बात करते हैं हम आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्न में से ऑनलाइन शिक्षा कक्षा एक से बारहवीं तक के लिए शुरू किए गए कार्यक्रम का नाम बताइए जो आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत बताया गया है। Option A PM e Vidya, option B PM e Suraksha, option C PM e Abhiyan और ऑप्शन डी पीएम ई कल्याण। और साथियों, इसका आंसर आपको Comment box में देना है। इसके अलावा मॉर्निंग सवा पाँच बजे हमारा डेली लाइव भी चलता है video, चाहे कोई सा भी डेली हमारा करंट सवा पाँच बजे लाइव चलता है। प्रीमियर हम चलाते हैं, उसमें आप चैट बॉक्स में आकर भी आप अपने जवाब दे सकते हैं। चैट बॉक्स में मैं आपके साथ उपस्थित रहूँगा। साथ ही video अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही साथ हमारे video पर कमेंट जरूर करें। कमेंट यानी कि आंसर का कमेंट ही नहीं, आप इसके अलावा अदर भी कमेंट कीजिए। Video अच्छा लगे कमेंट कीजिए। हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करने से पहले इस video का PDF डाउनलोड करें। PDF डाउनलोड करने का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। हमारे YouTube Channel UV Competitions को सब्सक्राइब कीजिए और video कंटिन्यू देखिए। घर पर रहे, सुरक्षित रहे, कोरोना वायरस महामारी से बचे। वैश्विक महामारी है भाई साहब, बचना तो पड़ेगा ही। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। मिलते हैं एक नए video के साथ। Have a nice day.